हेलो ख्लास शिक्स आज आज आपका मैंत का फर्स चैप्टर क्या है तू लर्न एबाउट नमबर और इसी के बारे में आज हम आपको कुछ बताते हैं तो क्या है फर्स्ट डिजिट इन हिंदु एर्बिक सिस्टम भी यूस्टें सेंबल नेमली 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 to represent any number these 10 symbols are called digits are figures नहीं हिंदु एर्बिक सिस्टम में आप जीरो से लेकर के नाइम तक की डिजिट को यूस करते हैं और इन सेंबल को आप डिजिट पोलते हैं तन नुमरल्स अ ग्रूप अप डिजिट्स दिनोटिंग अनमबर इसकाल नुमरल्स अब आपका नुमरल्स अकशती का नुमर्स अनमब रिजिट आ इसकाल अनमबर इसकाल नुमर अपका टाहिएं ऑपका अनमबर हीट्रिट आ हैं यूसाल नुमर आपका के place value and face value we use place value system to represent a number in this system we start from the extreme right as unit tens hundred thousand ten thousand lakh and ten lakhs etc अब आप place value में क्या करते हैं right side से चलते हैं और one से लेते हैं one stands hundred thousand ten thousand lakh 10 lakhs etc then the place value of digit depend upon its position in the number to place value होती है वो number के position के उपर depend करती है the fixed value of the digit is the face value of the digit which remains the same whatever be its place values therefore the face value of five says always five whenever it may be कहने को मतलब यह है कि जो किसी digit की जो face value होती है वो same रहती है वो किसी भी place पे रहे उसे कोई उसके उपर effective नहीं पड़ता है use up Camas in Indian system we make pair from right side first three digit then pairs of two digits जब आप Indian system में कोई number right करते हैं तो right side से पहले three digits के बाद कामा उसके बाद two-two digits के उपर कामा लगाते हैं एक तो पहले three side right side में चलेंगे तो पहले three pair उसके बाद two two pairs का है अब देखते नंबर को कैसे इस चेंटर फॉर्म में write करते हैं तो इस चेंटर फॉर्म में write करने के लिए क्लिए क्या होता है जैसे 70,000 3,070 और 8 है तो आप इसे simply add कर देंगे तो कितना हो जाएगा 73,078 okay expanded form इसी का just opposite होता है इसे 73,078 है तो आप इसे write करेंगे कितना हो जाएगा 70,000 3,078 write in words in Indian system of numeration यह आप words में कैसे write करते हैं तो जैसे यह number है आपके पास okay तो मैंने पहले ही बताया कि पहले आप right side से पहले 3 का पेर उसके बाद 2,2 डिजिट का पेर बनाते हैं तो अगर इसे read करेंगे तो 1,100 then thousand then lakh then crore then arab यह नि 6 अरव क्या हो जाएगा 6 अरव 40 crore 73,12,495 okay अब write in words in international system of numeration तो इसके लिए जैसे number यही है आपका okay तो हम यहां क्या करते हैं राइट साइट से 33 का पेर करते हैं इंटरनेसल सिस्टम में 33 का पेर होता है इंडियन में पहले 3 उसके बाद 2,2 का इंटरनेसल में पहले सभी 33 का होता है लेकिन ड्राइट साइट से लनाते हैं तो यहां वन स्टेंस 100 उसके बाद क्या हो जाता है thousand then million तो कितना 640 million देखे 640 million 259 846 ओके तो find the sum of the place value of 5 in 45,38,518 तो यहां पहले आपका वैले first 5 का place value आप राइट कर लेंगे कितना हो जाएगा 500 then second 5 का place value आपका इतना हो जाएगा लाइक प्लेस पेजले 5 लाइक फिर दोनों को हम एट कर देंगे तो 5,500 हो जाएगा then find the sum of the place value and fist value of 5 in 47,38,518 तो यहां देखे इस्टुटेट जो 5 है उसकी कि place value कितनी हो जाएगी 500 हो जाएगी ओके और face value क्या होगी तो मैंने बोला था पीछे की same रहती है ओके 5 हो जाएगा दोनों को एट करेंगा तो 505 ओके अब आपका निश्ट कोशन के राइट था smallest nine digit number having four different digit digit suppose that आपके पास क्या 0123 है तो smallest number write करने के लिए आप smallest digit से start करते लेकिन आप 0 starting में नहीं ले सकते हैं क्योंकि 0 गर आप starting में लेंगे तो फिर उसकी कोई value नहीं होगी तो इसलिए पहले आप one write करेंगे उसके बाद 00 use करेंगो लास्ट में 23 use करेंगे के लिए इस तरीके से और इसी का जश्ट अपोजिट कोस्टन राइट ग्रेटेस्ट नाइन डिजिट नंबर हैविंग फोर डिफेंट डिफेंट इस तो डिजिट सपोस्ट आपके भी वही है 0123 और इसका जब आप लाजस्ट नंबर राइट करेंगे तो सबसे पहले अगर किसी नंबर में लेश टीजिट है तो क्या होगा जिसमें मोड रिजिट होंगे वह से क्या होगा लेस होगा छोटा होगा ओके अगर बोथ नंबर में सेम डिजिट है नंबर आप डिजिट एकवल है तब आपको क्या क्या स्टेप यूज करना पड़ेगा देखनें फिस्ट वन कंपेर द दिजिट एट डिजिट करना लेफ्ट अप अप द नंबर ओके आपको क्या करना है पहले, digits को compare करना, left, left side में आपको digit compare करनी है, if they are equal in value, then compare the second digit from the left, अगर दोनों digits equal हैं, अभी आपको मैं नीचे एक एक्जामपल दोंगा, तो अगर आपके दोनों digits left side में equal हैं, तो हम उसके second वाला number को match करेंगे, okay, if the second digit from the left are equal, then compare the third digit, तब क्या करेंगे, third digit वो compare करेंगे, और ऐसे ही, continue this procedure till you come across unequal digits at the corresponding place, और यह process सब तक करेंगे, जबकि आपका digits क्या होते हैं, unequal नहीं होते हैं, okay, जैसे यहाँ पर आपका एक एक एक्जामपल है, कितना है, इसमें, दोनों में 6-6, sorry, यहाँ देखे, एक में 6 digit है, दूसरे में 5, तो 6 digit वाला आपका क्या हो जाएगा, greater हो जाएगा, लेकिन अगर दोनों में 6-6 digit हैं, आप क्या करेंगे, compare करेंगे, तो देखे, इसके first place पे कितना 8-8 है, second में 6-6 है, third में दोनों में 9-9 हैं, और 4 digit क्या है, first वाले में 8 है, second वाले में 2 है, first वाला number क्या हो जाएगा, आपका greater हो जाएगा, okay?